फ्रेंड्स, मैं Lion Arbind कुमार अपने यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज जो टॉपिक मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि ये लीडरशिप डेवलपमेंट से रिलेटेड है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि हमारे Lions International में हमारे हेडक्वार्टर के द्वारा बहुत सारे लीडरशिप कोर्सेस हैं जो प्रोवाइड किए जाते हैं, जिनका इस्तेमाल आप अपने क्लब के लिए, अपने डिस्ट्रिक्ट के लिए, अपने जोन के लिए, अपने रीजन के लिए, अपने कम्युनिटी के लिए और अपने बिजनेस के लिए भी कर सकते हैं। यस फ्रेंड्स, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जो लायंस लीडरशिप की जो ट्रेनिंग है ये दो तरह की होती है। एक जो ऑनलाइन लर्निंग है, दूसरा जो इन पर्सन लर्निंग है। इन पर्सन लर्निंग अर्थात जिसमें आपके कोई मेंटोर होते हैं जो एक जगह पे आपको कोई फिक्स टाइम में फिक्स लोकेशन पे आपको ट्रेनिंग देते हैं। वहीं दूसरी ओर Lions Learning Center एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें Lions International के द्वारा सिखाई जाती हैं और इन ट्रेनिंग्स को आप अपने घर बैठे जब आपको समय मिले तब एक्सेस कर सकते हैं। और इसका बाकायदा एक रिकॉर्ड जो है वो आपके मेंटेन होकर के रहता है, जहां पे आप देख भी सकते हैं कि किस हिसाब से आपने कौन-कौन सी ट्रेनिंग की, कब की, उसका सारा रिकॉर्ड जो होता है वहां पे मौजूद होता है। तो Lions Learning Center जो है इसको कोई भी एक्सेस कर सकते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि उसके कुछ-कुछ कोर्सेज जो हैं वो एज पर योर रिस्पॉन्सिबिलिटी वो वहाँ पे फिक्स होते हैं, सो होते हैं। जैसे डिस्ट्रिक्ट गवर्नर के रूप में अगर आप हैं तो उस तरीके के रिस्पॉन्सिबिलिटी के कोर्सेस आपके सामने शो होते हैं। तो let us talk about all those Lions learnings which could, which are provided by the Lions International for your development. ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, ये केवल लायंस, ये जितनी भी ट्रेनिंग है ना, इसके जो modules हैं इतने अच्छे हैं कि not only in the field of lionism you can use those training in your day to day affairs as well as your business. तो आप अपने बिजनेस के लिए, अपने सर्विस वाले एरिया में, जैसे कंफ्लिक्ट रेजोल्यूशन का है, जैसे टाइम मैनेजमेंट का है, तो ये सभी कोर्सेज का प्रयोग आप अपने डेली लाइफ में भी कर सकते हैं। तो हम लोग बिना देर किए हम लोग जानते हैं कि आखिर इसको एक्सेस कैसे करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसको एक्सेस करने के लिए आपको, आ, आपका यूज़र नेम और पासवर्ड होना चाहिए। आप अपना यूज़र नेम आप रजिस्टर कर सकते हो आप अपने आप को। तो चलिए देखते हैं हम लोग वन बाय वन की कैसे करते हैं। सबसे पहले जो ऊपर में आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये जो थ्री लाइन्स है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और मेंबर लॉगिन पे जाना है। चलिए मैं क्लिक कर रहा हूँ, ये देखिए मैंने क्लिक कर लिया। You can see here there is a member login option, yes this one. तो हम लोग यहाँ पे मेंबर लॉगिन पे क्लिक करते हैं और लॉगिन टू माई एलसीआई करते हैं। यहाँ पे जैसे ही आएंगे ये हमें फिर से line account ID, that is the registered mail ID और the mobile phone and the password पूछेगा। हम लोग इसमें अपना मेल आईडी और पासवर्ड डालते हैं।
तो इसको हम लोग, मैंने अपना यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पे डाल दिया है और मैं यहाँ साइन इन कर रहा हूँ। साइन इन जब आप करते हैं तो, तो आपका ये जो पेज खुल जाता है मेंबर पोर्टल का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे मेरे क्लब का नाम Rajdhanwar शो कर रहा है और मैं डिस्ट्रिक्ट 322A से हूँ और ये न्यूज़ फीड है, अनाउंसमेंट सेक्शन है। अब आप देखेंगे कि ऊपर में आपके एक जगह पे एक लर्न का बटन बना हुआ है, this one, ठीक है। लर्न का जो बटन है आप वहां पे क्लिक कीजिए। लर्न बटन पे जब आप क्लिक करते हैं तो एक नया पेज इस तरीके से आपका खुल रहा है। देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं। एक है Lions Learning Center का, एक है एलसीआई इंस्टीट्यूट का और एक है लोकल ट्रेनिंग का। तो, अ, लोकल ट्रेनिंग और एलसीआई के जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं, तो, अ, जो लोकल ट्रेनिंग और एलसीआई इंस्टीट्यूट होते हैं वो इन पर्सन होते हैं और लोकल ट्रेनिंग जो जनरली है वो जो हमारे गैट या जीएलटी कोऑर्डिनेटर होते हैं वो इसको, अ, सेट करते हैं और उसके हिसाब से, अ, आपके यहाँ पे कोर्सेज दिखने शुरू हो जाते हैं। तो हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पे Lions Learning Center की, इसलिए हम लोग Lions Learning Center के सामने जो येलो कलर का गो बटन बना हुआ है, we will click there and let us see what happens. देखिए एक पेज यहाँ पे नया खुल रहा है जो हमारे लायंस ट्रेनिंग से ही रिलेटेड है। ये देखिए एक पेज यहाँ पे खुल चुका है, welcome Arvind Kumar. यहाँ पे देखिए सामने में, अ, कुछ बटन्स बने हुए हैं इस सेक्शन में। यहाँ पे देखिए all in progress, overdue, not started and completed. तो आपने जो जो कोर्स, अ, कंप्लीट किया होगा उसकी लिस्ट यहाँ पे कंप्लीटेड सेक्शन में आ जाती है। और यहाँ पे जो आपको कोर्स करना चाहते हो, बाई चांस आपको कोई कोर्स करना है तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे इधर कुछ बटन्स बने हुए हैं जिसमें से एक है कंटेंट लाइब्रेरी, ठीक है। What you will have to do is to click on the content library option and you will find a number of courses here which you could do as per your timeline. और ये सभी कोर्सेज जो हैं, जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बता रहा हूं, there is a course here coaching. Once I click on the coaching, what happens that this course is already completed by me. That is why here 100% is written and all are green tick marked, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये ग्रीन टिक मार्क है, मैंने सारा कोर्स इसका ये वाला कंप्लीट किया हुआ है। तो कंटेंट लाइब्रेरी में हम लोग जा करके हम लोग यहाँ से कोई भी कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से एक एक्सेस कर रहा हूँ, क्लब ऑफिसर्स ट्रेनिंग, ठीक है ना। क्लब ऑफिसर्स ट्रेनिंग को मैं जब एक्सेस करता हूँ तो what happens that कि एक नया पेज हमारे सामने खुलता है क्लब ऑफिसर्स ट्रेनिंग का, जिसमें यहाँ पे 0% लिखा हुआ है। और जैसे ही हम यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करते हैं ना, तो ये हमारा कोर्स स्टार्ट हो जाता है और फिर हम इसके मॉड्यूल्स को धीरे-धीरे करके एक-एक करके हम यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं जिसमें आपको बहुत सारी नई-नई चीज़ें सीखने का मौका मिलेगा, बहुत सारी ट्रेनिंग्स को आपको, अ, जानने का मौका मिलेगा। चलिए एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ रिपोर्ट्स का। यस फ्रेंड्स, देखिए इस पेज में आपका रिपोर्ट्स का एक बटन बना हुआ है, मैं आपको दिखा रहा हूँ कहाँ पे। ये देखिए यहाँ पे रिपोर्ट्स का जो बटन है आपको उस पर क्लिक करना है और इस रिपोर्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक लिस्ट आती है, एक पेज आता है जहां पे आपने जो जो कोर्सेज को ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है ना, उसके बारे में सारे डिटेल्स होते हैं। देखिए यहाँ पे ये अभी घूम रहा है, ये अभी आपके सामने आ जाएगा। यस फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आ चुका है। आपको कहाँ क्लिक करना है वो देखिए, यहाँ इस जगह पे सेलेक्ट ए रिपोर्ट का ऑप्शन है, ठीक है ना। तो you have to click there, select a report पे यहाँ पे क्लिक कीजिए और माई लर्निंग रिकॉर्ड्स देखिए यहाँ पे आया हुआ है, माई लर्निंग रिकॉर्ड पे क्लिक कीजिए। माई लर्निंग रिकॉर्ड पे जब आप क्लिक करते हैं तो ये देखिए, ये मैंने जो जो ट्रेनिंग कंप्लीट की है उसकी पूरी लिस्ट है यहाँ पे। जैसे आप देख सकते हो कि मैंने इंस्टीट्यूट में ए एल एल आई दिल्ली 2017-18 के बैच में मार्च 2018 में कंप्लीट किया था। फिर आप देखिए इसमें action planning to achieve district goal, coaching, coaching मैंने दो दो बार कंप्लीट किया है, एक मैंने 2015 में किया था और एक 2020 में। और creativity I had completed in February 2014 and इस, इस यहाँ पे आपको पूरी लिस्ट मिलती है जो जो कोर्स आप ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं उन सभी की। तो इस तरीके से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने का मौका मिलेगा, जैसे इफ़ेक्टिव टीम है, मैंने इफ़ेक्टिव लिसनिंग का कोर्स किया हुआ है, या डेलीगेशन का है, डिसीजन मेकिंग है, लाइंस लीडरशिप है, मैनेजिंग चेंज है, मेंटरिंग है। यहाँ पे पीएचडी स्कूलिंग ट्रेनिंग भी मैंने लोकल ट्रेनिंग कंप्लीट की हुई थी, एज ए ट्रेनर मैंने किया हुआ है complete. Writing your personal mission statement, time management, that means कि जनरल लाइफ से भी रिलेटेड जितनी सारी जानकारियां हैं, जितनी सारे नॉलेजेज हैं, वो आपको बहुत सारे मिलते हैं यहाँ पे। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि Lions Learning Center के ये जो कोर्सेस हैं इनको आप ज़रूर कीजिए और अपने नॉलेज को बढ़ाइए, अपने लीडरशिप क्वालिटी को बढ़ाइए और लाइनेज में अच्छा और अच्छा, साथ ही साथ अपनी ज़िंदगी में भी अच्छा और अच्छा करने की कोशिश कीजिए। इसी के साथ आज का कोर्स मैं यहीं पे कंप्लीट करता हूं। उम्मीद है कि आप इसको ज़रूर पसंद करेंगे और तरह-तरह के कोर्सेज को सीखेंगे। Thank you, thank you very much.